वक्त की बड़ी खबर बिहार के सियासी घटनाक्रम से जुड़ी हुई बता देते हैं। देखिए, बिहार में कल नीतीश कुमार को बहुमत साबित करना है, कल का दिन महत्वपूर्ण है। लेकिन उससे पहले पटना में हलचल काफी बढ़ गई है। बीजेपी के विधायक बोधगया से पटना पहुंच गए हैं। डेप्यूटी सीएम विजय सिन्हा के घर सभी बीजेपी के विधायक पहुंचे हुए हैं। डेप्यूटी सीएम सम्राट चौधरी भी मौजूद हैं। कल फ्लोर टेस्ट में सभी विधायकों को शामिल होना है, लेकिन उससे पहले किस तरीके की हलचल है वो हम आपको बता रहे हैं। विजय सिन्हा के घर सभी विधायकों की मौजूदगी, डेप्यूटी सीएम सम्राट चौधरी भी मौजूद हैं। फ्लोर टेस्ट से पहले की ये पूरी तैयारियां जो इस वक्त हो रही है, लास्ट मिनट में कोई चूक ना रह जाए, कोई टूट ना हो, कोई फूट ना हो, इसी की कोशिश है। बीजेपी के विधायक बोधगया से पटना पहुंच गए हैं। बड़ी खबर इस वक्त की, कल का दिन नीतीश कुमार के लिए महत्वपूर्ण, क्योंकि कल फ्लोर टेस्ट के दौरान अपनी ताकत दिखानी होगी, बहुमत साबित करनी होगी, वो संख्या बल वहां पर उन्हें दिखाना होगा जिसके बदौलत उनकी कुर्सी और ये सरकार बची रहेगी। देखना होगा कल का दिन, लेकिन उससे पहले की कवायद क्या चल रही है बिहार में, हलचलें कैसे तेज हो गई हैं, आप इस इन तस्वीरों के जरिए और इन तमाम अपडेट्स के जरिए समझ सकते हैं कि कैसे अब बस सबको बचा कर रखा जा रहा है, सारे विधायकों को किसी तरीके का कोई सेंधमारी ना हो जाए, कोशिश इसी को लेकर। बीजेपी के विधायक बोधगया से पटना पहुंच गए। डेप्यूटी सीएम विजय सिन्हा के घर पर इस वक्त सभी बीजेपी विधायक जो हैं वो पहुंचे हुए हैं। डेप्यूटी सीएम सम्राट चौधरी भी इस वक्त वहीं पर मौजूद हैं। फ्लोर टेस्ट में सभी को शामिल होना है और उससे पहले ये हलचल बढ़ी हुई दिखाई दे रही है। विजय सिन्हा के आवास पर सभी विधायकों का जमावड़ा इस वक्त लगा हुआ है और दावा भी लगातार यही कि हमारे पास संख्या बल मौजूद है। और देखिए, सीएम नीतीश कुमार जिनका बयान कह रहे हैं कि हमारे पास बहुमत है। जेडीयू जेडीयू विधायक दल की बैठक हुई और इसमें सीएम नीतीश कुमार की तरफ से बयान जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुमत है, चिंता की कोई बात नहीं। विजय चौधरी ने कहा कि एनडीए के एक सौ अट्ठाईस एमएलए हैं, जेडीयू के दो से तीन विधायक बैठक में नहीं आए थे, गैर हाजिर विधायक कल फ्लोर टेस्ट में शामिल होंगे।
लगभग सारे विधायक उपस्थित थे। जो दो तीन विधायक नहीं थे वो पार्टी के पदाधिकारियों की इजाज़त से वो नहीं थे। उन सब ने सूचना कर दी थी कि हम, अब वो तो नाम बाद में ले लीजिएगा, अभी ये बता रहे हैं कि जो नहीं थे वो पार्टी को सूचित करके नहीं थे, वो सब लोग शाम से लेके सुबह तक पहुंच रहे हैं। हम लोग आश्वस्त हैं और सभी जानते हैं कि हम लोगों की संख्या एक सौ अट्ठाईस है और हर हाल में हमारा विधानसभा में बहुमत है।
और इस पर बात करने के लिए क्या हमारे पास और अपडेट है, सीधा इस वक्त आप देख रहे हैं हमारे संवाददाता प्रकाश हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रकाश जी, जिस तरीके से अब ये अंतिम दौर की हलचल है, क्योंकि कल से पहले, कल सुबह से पहले आज की रात काफी भारी, क्या नया अपडेट आपको मिल रहा है? क्योंकि JDU का दावा कि जो बहुमत है, जो संख्या बल है वो मौजूद है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं।
शिरीन, एक बात तो तय है कि कल जो खेला होने की बात तेजस्वी यादव कर रहे थे, तो उनकी भी परीक्षा होगी कि क्या उनके दावों में सच्चाई थी या फिर यूं ही मनोबल बढ़ा रहे थे अपने विधायकों का, और क्योंकि टूट का खतरा उनके विधायकों पर भी मंडरा रहा था, तो ऐसा तो नहीं कि कुछ फ्लोर क्रॉसिंग कर जाए कुछ विधायक, इसको देखते हुए उन्होंने अपने साथ रख लिया है। सरकार के दावे की जहां तक बात है, एक सौ अट्ठाईस जो विधायक हैं उनके साथ हैं, इसकी सहमति और इसके बारे में पूरी जानकारी उन्होंने राज्यपाल को दिया था, तभी मिला है।
हम्म
देखिए, इसमें जो खेला होने की बात हो रही है ना, उसकी संभावनाएं बहुत कम दिखता है। उसके पीछे जो तर्क बताया जा रहा है वो ये है कि सबसे पहले स्पीकर के बारे में फैसला होना है कि स्पीकर के खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है उस पर क्या होगा।
हम्म
आज भले ही मनोज झा जो आरजेडी के राज्यसभा के सांसद हैं, उन्होंने दावा किया कि एक सौ बाईस नंबर उन्हें पहले दिखाना होगा, लेकिन जो पहले भी इसके देखिए थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। जब पिछली बार नीतीश कुमार महागठबंधन में आए थे और बीजेपी से अलग हुए थे, तो उस वक्त भी कुछ ऐसा ही सीन हुआ था, कुछ ऐसा ही नजारा था। विजय सिन्हा तब स्पीकर थे, उन्होंने इनकार कर दिया था इस्तीफा देने से, और और इस्तीफा कब दिया उन्होंने? जब विश्वास अविश्वास मत पर जब चर्चा होनी थी उसके पहले उन्होंने वो, वो पद उन्होंने छोड़ दिया, वो जगह उन्होंने छोड़ दी।
जी।
तो जाहिर है कि इस बार भी क्या वही दोहराया जाएगा या फिर जो बातें कही जा रही है, क्योंकि जो जो रूलिंग है और जो पहले से जो परंपरा चली आ रही है उसमें साफ है कि जिस स्पीकर के खिलाफ में अविश्वास प्रस्ताव आता है, अड़तीस विधायक ने लिख कर दिया है, तो वह वहां उस पीठासीन पर अधिकारी के तौर पे बैठे नहीं रह सकते हैं। तो इसलिए ये संभावना कम है कि जब अविश्वास प्रस्ताव होगा तब जाकर के उस समय कुछ खेल हो सकता है।
हम्म
ये जरूर है कि दावों के दंगल के बीच में कल का दिन काफी दिलचस्प रहने वाला है। जो इतनी हंगा इतना हंगामा और जो एक से एक बातें कही जा रही है, दावे किए जा रहे हैं कि कुछ विधायक इनके नहीं आए तो कुछ विधायक उनके संपर्क में नहीं है, तो कुछ विधायकों का स्विच ऑफ हो गया है, ये सब कुछ कल पता चल जाएगा। क्योंकि आज कोई कहीं पर जो शो ऑफ स्ट्रेंथ जिसको कहते हैं उसकी कहीं चर्चा नहीं थी कि आज शो ऑफ स्ट्रेंथ होगा।
हम्म
आरजेडी के विधायक भले ही एक तरह से कहा जा सकता है कि क्वारंटीन है वो, और उन्हें तेजस्वी के जो बंगले में जो सरकारी आवास है बतौर डिप्टी सीएम उनके पास था पाँच नंबर, वहाँ पर वो सब हैं और वहाँ पर एक साथ वहाँ से निकलेंगे और विधानसभा जाएंगे कल सुबह में।
जी
लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या तेजस्वी जो दावा कर रहे थे, क्या नंबर गेम में कहीं वो आगे हैं या नंबर गेम में पीछे हैं? सत्ता के साथ जब थे तब उस समय का उनके उनकी ताकत, और जब वो सत्ता में नहीं है तो उनकी ताकत। और दूसरा पक्ष ये भी है शिरीन कि नीतीश कुमार को क्या तेजस्वी यादव या विपक्षी नेताओं के किसी चाल के बारे में पता नहीं है? अगर नौबत आई इस तरह की, अगर शब्द का मैं इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि अभी तक इसकी कोई संभावना या कोई चर्चा या कहीं तक दूर दूर तक कोई विधायक सामने नहीं आया है जो ये कह रहा हो कि हम खिलाफ में हैं, या कहीं से टूट की बात अभी तक नहीं आई है।
जी
तो जाहिर है कि नीतीश कुमार क्या वो दांव अपना सामने रखेंगे पहले, या फिर फ्लोर पर ही सब कुछ तय हो जाएगा? तो कल का दिन दिलचस्प होने वाला है शिरीन।
जाहिर है कल का दिन दिलचस्प होगा और जैसे आप कह रहे हैं कि खेला हो सकता है, अब ये खेला किसे फंसाएगा और किसे निकालेगा इस गेम से बाहर, ये देखना होगा, काफी दिलचस्प। इससे पहले बड़ी खबर, फ्लोर टेस्ट से पहले मांझी ने मीटिंग की है। हम विधायकों के साथ मांझी की ये बैठक। मांझी ने कहा है कि एनडीए के सभी विधायक एक हैं, एनडीए के समर्थन में एक सौ अट्ठाईस एम एल ए। तो मांझी ने भी अपने विधायकों के साथ बैठक की, हम विधायकों के साथ मांझी की ये महत्वपूर्ण बैठक, जिसमें मांझी की तरफ से कहा गया कि एनडीए के सभी विधायक एक हैं, एनडीए के समर्थन में एक सौ अट्ठाईस एमएलए हैं।
कि एनडीए का जहां तक सवाल है, एनडीए में सब इंटैक्ट है, एक सौ अट्ठाईस है, एक सौ अट्ठाईस रहेगा। हम समझते हैं कि एक दो उससे आगे ही बढ़ेगा, बढ़ेगा ही, क्योंकि सभी लोग आज के संदर्भ में नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व के कायल हैं। सब समझते हैं कि नरेंद्र भाई मोदी जी का हाथ मजबूत होना चाहिए और नरेंद्र मोदी जी ने बिहार में एक नीतीश कुमार जी को अपने साथ ला करके बहुत अच्छा काम किए हैं कि दो हज़ार चौबीस में बिहार में जो एक सीट कम था, पहले उनचालीस था, आज चालीस के चालीसों सीट पर जीतने के लिए वो एक प्रयोग किया गया है और वो प्रयोग में सफल है। आप देख रहे हैं कि हमारे यहाँ भी कहा जाता था कि एक विधायक शायद चुप हैं या बदल सकते हैं, लेकिन देखें क्या समय आ गया तो आज बुलाए थे छः बजे बैठक, सब लोग हाजिर हम लोग हैं। उसी प्रकार से हमारे एनडीए के, चाहे भाजपा का हो या और तो कोई है नहीं, भाजपा ही है, जदयू हैं और हम लोग हैं, तीनों पार्टी के सभी विधायक, कोई विधायक इधर उधर नहीं होने वाला है। सब आप देखिएगा कि कल ग्यारह बजे विधानसभा में सब हाजिर रहेंगे।
तो सुन लिया आपने मांझी जो ये कह रहे हैं कि सभी एन डी ए के जो विधायक हैं वो इंटैक्ट हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। दावे तो तमाम किए जा रहे हैं, खेला होने की भी बात कही जा रही है, लेकिन ग्राउंड पर अभी क्या हो रहा है, क्योंकि आज की रात भारी होने जा रही है। अभिषेक का रुख कर लेते हैं। अभिषेक, दावों का दंगल, लेकिन कौन जीत रहा है इसमें, क्या होगा कल फ्लोर टेस्ट के दिन?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण शिरीन होगा जो भी प्रकाश जी कह रहे थे कि जब ये कार्रवाई शुरू होगी और जब स्पीकर का जो जो अविश्वास का नोटिस विधानसभा सचिव को दिया गया है वो सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए भारतीय संविधान की अगर बात करेंगे तो अनुच्छेद एक सौ इक्यासी में क्लियर लिखा है, जो भी प्रकाश जी एक्सप्लेन कर रहे थे कि जिसके खिलाफ दिया जाता है, चाहे वो अध्यक्ष हो या उपाध्यक्ष हो, अगर अविश्वास प्रस्ताव दिया जाता है तो वो पीठासीन नहीं हो सकता है, यानी कि वो अपनी चेयर पर नहीं बैठ सकता है। नियम ये कहता है, ये संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यासी में और जो bihar विधानसभा की नियमावली में है उसमें भी ये बात मेंशन है। तो ऐसे में अवध जो अवध चौधरी हैं, जो इस समय स्पीकर हैं और आर जे डी के हैं, उनको नियमानुसार हटना होगा। और जो उपाध्यक्ष हैं, जब वो हटेंगे तो उपाध्यक्ष जो महेश्वर हजारी हैं वो बैठ सकते हैं, जो कि जे डी यू से आते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो आप समझ लीजिए एक बड़ा अवरोध यहीं खत्म हो जाएगा अगर अवध चौधरी हटते हैं और वहां पर उपाध्यक्ष बैठ जाते हैं, क्योंकि पीठासीन होने की सूरत में बहुत सारे अधिकार स्पीकर के पास होते हैं जिसका वो इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो अंदाज जो जो अनुमान ये भी हो सकता है कि हो सकता है स्पीकर हटने से इंकार करें।
हम्म
पिछली बार जो विजय सिन्हा ने किया था, हो सकता है अवध चौधरी वैसा ना करें, क्योंकि क्या है ना, संविधान की बात करें, विधानसभा की, की नियमावली की बात करें, ये सब्जेक्ट टू एक्सप्लेनेशन भी होता है, कई सारे इंस्टांसेज होते हैं उनको एक्सप्लेन किया जा सकता है। लेकिन नियम यही है कि पीठासीन अधिकारी को हटना होगा जिसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। यहां से शुरुआत होगी और ये जब मामला ये जब क्लियर हो जाएगा तो आप समझ लीजिए यहीं से सेमीफाइनल एकदम क्लियर है, तस्वीर यहीं क्लियर हो जाएगी। अगर यह अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो आपको एकदम क्लियर है कि मेजॉरिटी है सरकार के पास, पहली बात। दूसरी बात, ये जो बात कही जा रही है कि विधायक नहीं है, ये हमारी भी जानकारी ये कहती है कि विधायक जे डी यू के जो नहीं आए हैं वो संपर्क में हैं, और चाहे वो सुदर्शन की बात करें, चाहे वो दिलीप राय की बात करें या बीमा भारती की बात करें, ये लोग संपर्क में हैं और नाराजगी भी है। इसमें दो, शालिनी मिश्रा की नाराजगी की खबर है, लोकसभा चुनाव लेकर नाराजगी का मसला है, संजीव कुमार की भी नाराजगी का मसला है, वो भी लोकसभा का मसला है, लेकिन इसका ट्रस्ट वोट पर असर नहीं पड़ने जा रहा।
ठीक है। हम्म
हमारे सूत्र बताते हैं वहां पर ये विधायक जे डी यू के पार्टी लाइन पर वोट करने जा रहे हैं। जी
ठीक है, नाराजगी एक तरफ, लेकिन जब पार्टी लाइन की बात होगी तो ये एक दिखाई दे सकता। जे डी यू विधायक जो हैं, जे डी यू के जो विधायक हैं वो होटल शिफ्ट हो रहे हैं। फ्लोर टेस्ट से पहले जे डी यू का ये बड़ा फैसला, सभी को एक होटल में शिफ्ट किया जा रहा है, जैसी जानकारी हमारे संवाददाता हमें दे रहे हैं। जे डी यू के तमाम विधायकों को होटल में शिफ्ट कर किया जा रहा है। फ्लोर टेस्ट है कल और उससे पहले जे डी यू के तमाम जो विधायक हैं उन सभी को एक होटल में शिफ्ट किया जा रहा है। बड़ा फैसला जे डी यू की तरफ से लिया गया है और जाहिर है इसे समझा जा सकता है कि सभी एक साथ रहें, कोई टूट फूट ना हो, मतलब कोई आ, किसी भी तरीके की कोशिश को सफल ना होने दिया जाए जो सेंधमारी कर सके। कोशिश यही की जा रही है। निधिश्री,
बिल्कुल, देखिए, ऐसी कोई भी पार्टी आज की तारीख में बिहार में नहीं है जो डर नहीं रही है। भले ही फ्रंट फुट पर आकर ये कह नहीं रही हो, पब्लिकली आकर ये कह नहीं रही हो, आर जे डी हो, जे डी यू हो, बी जे पी हो या कांग्रेस हो। ये शुरुआत कांग्रेस से हुई और अभी हम अपने दर्शकों को जानकारी दे रहे हैं कि जे डी यू भी जो कल तक दावा कर रही थी कि हमारे सारे विधायक इंटैक्ट है, इनफैक्ट आज नीतीश कुमार ने बैठक में भी कहा है कि हमें फ्लोर टेस्ट से डरने की जरूरत नहीं है। अगर सब कुछ ठीक है तो इस रात यानी कल जब फ्लोर टेस्ट है उससे एक रात पहले अचानक जे डी यू के विधायकों को शिफ्ट करने की जरूरत क्यों पड़ गई है, ये सबसे बड़ा सवाल है। और दूसरी तरफ देखिए, चाहे आर जे डी ने अपनी बैठक बुलाई हो और उसमें कुछ विधायक ना पहुंचे हो, बी जे पी के साथ जब प्रशिक्षण के नाम पर वहां उसमें भी कई ऐसे विधायक थे जो नहीं पहुंचे थे, और जे डी यू के बैठक में भी कई ऐसे तीन विधायक हैं जिसमें बीमा भारती भी हैं जो नहीं पहुंची हैं। देर शाम जब मेरी बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि वो पहुंच रही हैं, लेकिन आखिर आखिर तक वो नहीं आ पाई हैं। तो ऐसे विधायक भी हैं जो नहीं पहुंच पाए हैं। अब इसके पीछे जो भी कयास लगाए जा रहे हो, चाहे उनके पार्टी के जो प्रमुख है वो कितने भी दावे कर रहे हो, लेकिन ये हकीकत है कि फ्लोर टेस्ट से पहले सभी खेमे में हलचल बढ़ी हुई है और सभी यही कह रहे हैं कि हमारी तरफ से सब कुछ ठीक है, उनकी तरफ से देखना चाहिए। देखिए, कांग्रेस के विधायक चार फरवरी को तेलंगाना जाते हैं और आज पहुंचते हैं फ्लोर टेस्ट से एक दिन पहले और कह रहे हैं कि हम तो वहां घूमने गए थे, हमारे तरफ सब कुछ ठीक है, खेला तो उनकी तरफ से होगा। बिना दावे के, बिना किसी डर के वो अपनी अपनी मर्जी से हमारी तरफ चले आएंगे कल फ्लोर टेस्ट में। तो ये दावा किया जा रहा है। आर जे डी की तरफ से तमाम जो दावे किए गए कि हम संविधान के दायरे में रहकर कल खेला करेंगे और बहुमत पास करेंगे, इस तरीके के दावे जो है वो किए जा रहे हैं। और अभी जे डी यू के विधायकों को भी शिफ्ट कराने की खबर हमने अपने दर्शकों को दी है। श्री
एक और बड़ी खबर अपने दर्शकों तक पहुंचा दें, हैदराबाद से पटना लौटे हैं कांग्रेस के विधायक। कांग्रेस एम एल ए बोले कि कल नीतीश सरकार गिरेगी, कल अपनी सरकार बनाएंगे। कांग्रेस के विधायकों का यह दावा। हैदराबाद से लौटने के बाद कांग्रेस विधायक जो ये कहते नजर आ रहे हैं कि कल नीतीश सरकार गिर जाएगी और कल हम अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं। तो हम कह रहे हैं ना कि दावों का दंगल हर तरफ से दिखाई दे रहा है, चाहे आर जे डी हो, चाहे कांग्रेस हो या फिर नीतीश कुमार यानी जे डी यू की तरफ से तमाम दावे, लेकिन किनके दावों में किस कितना दम है ये तो कल फ्लोर टेस्ट के दौरान ही देखने को मिलेगा कि खेला होता है तो कहां से होता है और उस खेला का असर आखिर किस तरह से बिहार की सियासत में होगा, कल इस सरकार पर किस तरीके से होगा। लेकिन कांग्रेस के विधायकों का यह बड़ा दावा, ये कहते हुए हैदराबाद से पटना लौटे हैं कांग्रेस विधायक कि कल नीतीश सरकार गिरने जा रही है।
की स्थिति होगी जो नीतीश कुमार को किसी तरह से हम लोग हटा करके अपनी सरकार बनाएंगे। बहुमत से
आप लोगों को एक सप्ताह पहले ही हैदराबाद भेज दिया गया, ऐसा क्यों?
ऐसा हम लोग की हम वहाँ सरकार नई नई बनी है, हम लोग वहाँ दर्शन मल्लिकार्जुन खड़गे का करने मल्लिकार्जुन का गए थे दर्शन करने और अपने सरकार का बधाई देने गए थे। ऐसा कुछ नहीं था कि हम लोग कहीं गए थे।
कल फ्लोर टेस्ट में आप लोग इंटैक्ट रहेंगे?
जी एकदम बिल्कुल भाग लेंगे और मजबूती के साथ भाग लेंगे।
तो फ्लोर टेस्ट में शामिल होंगे, मजबूती के साथ हम यहां पर पहुंचेंगे, ये कहते हुए कांग्रेस के एम एल ए, और बड़ा दावा करते हुए कि कल सरकार जो है नीतीश कुमार की वो गिर जाएगी। एक और आपको बयान सुनवाते हैं, कांग्रेस के ही विधायक हैं, सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
में अंदाजा हो जाएगा। कांग्रेस पार्टी पहले भी एकजुट थी, आज भी और कल भी रहेगी, लेकिन सच्चाई यह है कि जिस तरह से प्रकरण हुआ है उस प्रकरण में सच्चाई की जीत होगी और सच्चाई सामाजिक न्याय के पक्ष में है, आर्थिक न्याय के पक्ष में है। खेला होगा, आप लोग के समझ में आ ही रहा चीजें। कोई कुछ लोग भोज में नहीं जा रहे हैं, कहीं कुछ जा नहीं रहे हैं, तो कल आप देख लेंगे क्या होगा। सच्चाई की जीत होगी, न्याय की जीत होगी, गलत प्रक्रिया।
तो सच्चाई की जीत होगी, न्याय की जीत होगी और खेला होगा। प्रकाश जी से समझते हैं। प्रकाश जी, मतलब ये किस खेला की बात की जा रही है? तेजस्वी यादव भी उसी की बात कर रहे हैं, नीतीश अलग कह रहे हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास बहुमत भी है और हम एकजुट भी हैं। लेकिन कांग्रेस के विधायक जो लौटे हैं हैदराबाद से, ये कह रहे हैं कि कल तो नीतीश की सरकार गिरने जा रही है और सरकार हम बना रहे हैं।
शिरीन, ये जो माइंड गेम है ना, ये बहुत अच्छे से सोच समझ के चाल चल के इस पे आगे की रणनीति के तहत किया जा रहा है। तेजस्वी यादव ये जानते थे कि उनकी पार्टी या उनके पास बहुमत नहीं है जिससे कि वो सरकार बनाने का दावा भी कर सकते थे।
हम्म
यही वजह है कि नीतीश कुमार गए और दावा पेश किया और एक सौ अट्ठाईस विधायक। देखिए, ये समझना होगा थोड़ा, दो हज़ार में इसी तरह से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बने थे सात दिनों के लिए। तो उस वक्त जो शहाबुद्दीन थे, सांसद थे आ, सिवान के, वो काफ़ी सक्रिय थे लालू यादव की तरफ से, और कांग्रेस पार्टी में उस वक्त टूट की बात हो रही थी। तो उस वक्त ये पहले होता था कि वो विधायक हैं उनको अपने पाले में ले आया जाता था, कोई ना कोई उसका एक लीडर होता था जिसकी अगुवाई में ये सब कुछ होता था। आज आप देखिए, चाहे वो आर जे डी हो, कांग्रेस हो, जे डी यू हो, चाहे बी जे पी हो या हम पार्टी भी हो, सी पी I am L हो, सी पी आई हो, ये सारी पार्टियों में कोई एक शख्स या कोई नेता या कोई चेहरा नहीं दिख रहा है जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि वो उस उस पार्टी में टूट को अंजाम दे सकता है या कुछ विधायकों को अलग व्यवस्था की जा सकती है।
हम्म
ऐसा इसलिए इसकी संभावना कम दिखती है क्योंकि या तो साइलेंट ऑपरेशन हो रहा है जिसकी जानकारी मीडिया में नहीं है, और तेजस्वी यादव खेला की बात कह के माइंड गेम कर रहे हैं, अपने विधायकों को एक साथ रख रहे हैं कि हो सकता है कि सरकार चली जाए।
हम्म
लेकिन दूसरी तरफ जो दूसरा पक्ष है, सत्ता पक्ष है, वो भी पूरी तैयारी के साथ है। ये होना क्या है, जब फ्लोर टेस्ट होगा तो सबसे पहले जो अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा तो उसमें फ्लोर क्रॉसिंग की संभावना हो सकती है। देखिए, अभी विश्वास प्रस्ताव बाद में आ रहा है, क्रोनोलॉजी देखिए, जो विधानसभा का सत्र की शुरुआत होगी, बजट सत्र की, उसमें पहले राज्यपाल का अभिभाषण होगा, उसके बाद अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा और वहां पर जब अविश्वास प्रस्ताव लाएगा तो खेल वहीं पर सब कुछ है, क्योंकि सरकार के पास अभी विश्वास मत नहीं है, सरकार को विश्वास मत बाद में लाना है। तो ये तो इसका मतलब है कि बहुमत साबित करने के लिए जो स्थितियां बनेंगी उसमें फ्लोर क्रॉसिंग होंगी, यानी कि जो सत्ता पक्ष में बैठे लोग अगर विपक्ष में चले जाते हैं तो फ्लोर क्रॉस होगा और, और सब कोई देखेगा, हर किसी की निगाह में होगी। तो क्या नीतीश कुमार के कमान में वो तरकश है, वो वो तरकश में वो तीर है जिसमें कि जिसका वो चाल अभी तक उन्होंने जिसका खुलासा नहीं किया?
हम्म
क्या संपर्क में वाकई वैसे विधायक हैं जो ऐसी परिस्थिति होगी तो उस उस ओर से फिर इस ओर चले आए, तब क्या होगा, तब क्या संभावना बनेगी? ये सारा कुछ जो है कैलकुलेशन ये सारे नेताओं को पता है। चाहे वो देखिए विजय चौधरी जो है वो काफ़ी आर्टिकुलेट हैं, जानकार हैं, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष भी पाँच साल रह चुके हैं, तो जाहिर है कि उनके पास भी जानकारी है।
जी
और इसके पहले भी नीतीश कुमार जब इधर से उधर गए थे तो ये सारी घटनाएं थी, थिन मेजोरिटी पहले भी थी, अभी भी है। पर इस बार जो है वो आ, कहते हैं ना कि दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है, तो इस बार तेजस्वी यादव बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि इनको यूं ही स्कॉट फ्री छोड़ दिया जाए।
जी
और तेजस्वी यादव का तेज कितना है ये भी देखना दिलचस्प होगा।
हम्म
जी शिरीन।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। कल तेजस्वी यादव की भी परीक्षा, जैसा आपने पहले भी कहा, होगी और कल देखना होगा कि वो उसमें कितना जीतते हैं या कौन सा खेला होता है। बड़ी खबर आर जे डी के खेमे से आ रही है। अनंत सिंह की पत्नी नीलम कल पटना आएंगी और फ्लोर टेस्ट में आर जे डी का साथ देंगी, सूत्र ऐसी जानकारी दे रहे हैं। नीलम देवी, जिनकी नाराजगी की खबरें चल रही थी, लेकिन अभी उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि अनंत सिंह की पत्नी नीलम कल पटना आएंगी और जब फ्लोर टेस्ट होगा तो वो आर जे डी का साथ उसमें देंगी। नीलम देवी, जिनकी नाराजगी को लेकर काफी चर्चा हो रही थी, लेकिन अब ये बात सामने आ रही है, सूत्र जानकारी दे रहे हैं कि कल वो होंगी फ्लोर टेस्ट के दौरान और आर जे डी का साथ देंगी। अभिषेक, तो इसका मतलब ये कि क्या नाराजगी दूर हो चुकी है, उसमें कामयाब हो गई आर जे डी?
देखिए, ये ये नीलम देवी को लेकर के बहुत सारी उहापोह की स्थितियां थीं, उसकी पीछे अनंत सिंह की भी एक वजह थे, पुराना जो इतिहास रहा है वो भी एक वजह थी, और पिछले भी कई कई बयान अगर आप देखेंगे, इसके पहले भी जो उनके बयान आए हैं उससे आपको लग जाएगा कि ये चीज़ें चल रही थी। लेकिन हमारी जानकारी ये सब चीज़ें लास्ट मोमेंट पर ये मैनेज की गई हैं। कल सुबह वो पहुंचेंगी, जो उनसे बात हुई है कल सुबह यहाँ पहुंचेंगी, वो वो फ्लोर टेस्ट में शामिल होने की बात भी उन्होंने कही है और पार्टी लाइन पर वोट करने की बात कही है। ये सारी बातें अभी तक सामने आई हैं। लेकिन एक बात हमको और समझना होगा, देखिए जो आ, कोशिश ये है, जो सरकार की कोशिश है, सरकार में शामिल जो दल है उनकी ये कोशिश है कि किसी भी तरह से एक सौ अट्ठाईस की आंकड़े को पार किया जाए।
हम्म
वो एक सौ अट्ठाईस पा करके इसको जीतना नहीं चाहते हैं, वो इसको अब ये शक्ति प्रदर्शन का जरिया बन गया है। तेजस्वी यादव भी यही चाह रहे हैं और इधर से भी सरकार के लोग भी यही चाह रहे हैं कि ये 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 बेंचमार्क क्रॉस हो। एक सौ अट्ठाईस अगर क्रॉस होगा उधर तो अगर उधर तो ठीक है, अगर वो बहुमत पा जाते हैं तो सरकार गिर जाएगी, लेकिन यहां एक सौ अट्ठाईस अगर क्रॉस होगा तो एक तरह से जो एक एक ये मेंटल गेम होता है कि हमने आप पर बढ़त प्राप्त कर ली है, आपके विधायकों को हमने अपनी ओर खींच लिया है। और दूसरी बात देखिए, समय कम है, उसके बाद जो डिस्क्वालिफिकेशन की बारी आती है, अगर इस तरह कोई कर देता है, चूंकि रिक्वायर्ड डिस्क्वालिफ रिक्वायर्ड संख्या नहीं होगी तो डिस्क्वालिफिकेशन होगा, लेकिन उसमें टाइम लगता है, वो एक लंबी प्रक्रिया का हिस्सा है। स्पीकर आपका अपना होगा और विधानसभा का जो कार्यकाल वो बहुत ज्यादा का नहीं बचा हुआ है, तो हर तरह से जो कानूनी पहलू है वो सेफ साइड है। तो ये एक तरह का शक्ति प्रदर्शन भी है और पूरी कोशिश ये की जा रही है कि एक सौ अट्ठाईस के ऊपर जा।
बिल्कुल
आज हमने संतोष सुमन की बात की, उन्होंने एक सौ सैंतीस का फिगर दिया, जीतन राम मांझी के बेटे हैं, सरकार मंत्री हैं कि एक सौ सैंतीस तो हम पाएंगे ही पाएंगे। तो ये जो शक्ति प्रदर्शन है ये किस लेवल तक जा पाता है, इस पे भी निगाहें होंगी। जी।
बिल्कुल, और ये जो अलग अलग कैलकुलेशंस दिखाई दे रही हैं दावों के भीतर, उनकी सच्चाई क्या है वो भी सामने आएगी। एक और बड़ी खबर, बिहार की हलचल पर रविशंकर प्रसाद का बयान सामने आया है और उन्होंने कहा है कि तेजस्वी को क्या विधायकों पर भरोसा नहीं है, तेजस्वी के घर पर आकर विधायक क्यों बंद है। उन्होंने सवाल किया है कि अगर भरोसा है तो फिर सभी विधायकों को घर पर क्यों बंद किया हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि हम डरे नहीं हैं, ताकत हमारी चट्टानी है। तो अपनी ताकत बताते हुए ये सवाल तेजस्वी से कि आखिर भरोसा अगर है तो घर पर विधायक क्यों बंद है।
विधायकों को बंधक बना करके रखा जा रहा है।
अरे नहीं, ये बात तो कांग्रेस आरजेडी से पूछिए, पूर्व मुख्यमंत्री के बंगले में क्यों लोग कैद हैं। बिल्कुल एन डी ए मजबूत है, चट्टानी एकता है, निश्चित जीतेंगे। धन्यवाद।
वैसे तो देखिए, ये जिस तरीके के राजनीतिक समीकरण पल पल बदल रहे हैं बिहार में, हमने इससे पहले भी देखा। निधि, ये सवाल तो बेमानी सा हो जाता है कि आखिर विधायकों की यहाँ पर घेराबंदी क्यों की हुई है, क्योंकि हर पार्टी वही कर रही है। और रविशंकर प्रसाद भी यही पूछ रहे हैं कि तेजस्वी को भरोसा नहीं है क्या?
बिल्कुल, देखिए जाहिर सी बात है जेडीयू और बीजेपी यहाँ सरकार बना चुकी है, लेकिन बहुमत से पहले ये कटाक्ष का दौर जो है वो चल रहा है। और आज रविशंकर प्रसाद एयरपोर्ट पर पहुंचे और उन्होंने सबसे पहले यही कहा कि आखिरकार आरजेडी अपने विधायकों को बंद क्यों की हुई है। और ये सवाल तो उनसे भी पूछना चाहिए कि प्रशिक्षण के नाम पर बोध गया लेकर जाते हैं और सीधा देर शाम फ्लोर टेस्ट से एक, एक शाम पहले विधायकों को छोड़ते हैं। और खबरें तो ये भी आ रही थी कि बीजेपी भी अपने विधायकों को होटल में शिफ्ट करने वाली है।
बिल्कुल
तो इस तरीके की खबरें और संभवतः ये बिहार की राजनीति में ऐसा पहली बार हो रहा है कि फ्लोर टेस्ट के लिए सरकार बन चुकी है, जोड़ तोड़ से सरकार बन चुकी है, लेकिन आंकड़ों का जो मैजिक नंबर का जो गेम है, यानी फ्लोर टेस्ट से पहले सभी विधायक, सभी जो दल है, बीजेपी, आरजेडी और जेडीयू, ये तीनों अपने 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 विधायकों को लेकर नजर बंद किए हुए हैं, चाहे वो जो भी बहाना दे रहे हो, जो भी कारण दे रहे हो। बीजेपी भी उसी में से एक है, सामने तस्वीर है। जी
बिल्कुल, और देखिए ताकत तो सब दिखाने की कोशिश कर रहे हैं प्रकाश जी, लेकिन सवाल फिर सबसे पूछा जाएगा कि आप लोगों को भरोसा नहीं है क्या अपने विधायकों पर, क्योंकि हर कोई इस वक्त एकजुट करने में लगा हुआ है। एक तरीके से वो चाहता है कि किसी भी तरीके से कोई फूट या कोई खींच कर ना ले जाए।
शिरीन, एक बुनियादी बात को समझना होगा। जिन विधायकों के बारे में चर्चा की जा रही है कि ये सारे विधायक हैं जो दूसरे नेता के साथ, दूसरे दल के नेता के साथ संपर्क में हैं, चाहे वो सत्ता पक्ष को हो या विपक्ष के, क्या ये बात सही है कि वो विधायक इस बात के लिए तैयार है कि उसकी सदस्यता जा सकती है? अगर हम मान लें इसकी संभावना कि क्या सरकार अगर बहुमत से रह जाती है और नीतीश कुमार विश्वास मत बाद में जीत जाते हैं, तो उस विधायक का क्या होगा जो सत्ता पक्ष का होगा और वो फ्लोर क्रॉस करेगा, उसकी सदस्यता चली जाएगी।
हम्म
अगर वो सदस्यता चले जाने के एवज में अगर उसे कुछ इतना बड़ा कुछ मिल रहा हो लालू यादव की तरफ से, कांग्रेस पार्टी की तरफ से, तभी जाकर के वो ऐसा कदम उठाएगा, नहीं तो अभी तो एक साल दस महीने विधानसभा का बाकी है।
हम्म
तो ये भी सवाल समझना होगा कि कौन वो विधायक हो सकते हैं जो इसके लिए तैयार हो, इस कुर्बानी के लिए तैयार हो और बदले में कुछ बड़ी चीज़ मिल रही हो, चाहे वो लोकसभा की सीट मिल रहा हो लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए या फिर कुछ और की अगर सरकार बन गई। तो ऐसी परिस्थिति में कोई भी विधायक खूब अच्छे से हर कदम को फूंक फूंक कर रखेगा, वो समझना चाहेगा, वो जानना चाहेगा कि अगर वो ऐसा कदम उठाता है और वो सरकार के खिलाफ में वोटिंग करता है या एब्सटेन करता है, जब विप जारी होता है तो आप एब्सटेन भी नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे में अगर एब्सटेन होता है कोई विधायक तो उसका हश्र क्या होगा, उसकी विधायकी चली जाएगी, क्या उसके लिए वो तैयार है? तो उसे ये भी देखना होगा। इन संभावनाओं जो कहा जा रहा है कि दावों में कितना सच है, तो अगर हम टटोलते हैं तो ये भी बात एक सामने आती है कि क्या वो विधायक इस बात के लिए तैयार है कहीं से। दूसरी बात कि तेजस्वी यादव अगर ये दावा कर रहे हैं कि हाँ उनके विधायक एक साथ हैं और टूट जेडीयू में होगी, तो कौन वो विधायक हो सकते हैं जो डबल क्रॉस कर रहे हैं, जो दोनों तरफ है? क्या वो ऐसी परिस्थिति में है, ऐसी स्थिति में है कि सरकार के पास जो उनका तंत्र है, जो उनका खुफिया तंत्र है, उसकी जानकारी न दे और सरकार और विपक्ष की पार्टी सत्ता पक्ष को तोड़ ले, ये क्या संभव है बिहार में? तो ये सारी चीज़ें जो है वो देखना होगा, दिलचस्प होगा कि क्या इतना करने के बाद भी अगर ऐसी परिस्थिति बनती है तो क्या लालू यादव यानी तेजस्वी फिर से अपनी सरकार यहाँ बना सकते हैं? अगर यहाँ सरकार बहुमत में नहीं आ पाती है तो उसके बाद क्या परिस्थिति बैठेगी, क्या परिस्थिति बनेगी? क्या तेजस्वी यादव सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं? तो ये सारे कुछ जो एक के बाद एक अगर आप डॉट्स को मिलाएंगे तो शिरीन आपको ये लगेगा कि इन डॉट्स में कहीं कोई एक डॉट ऐसा नहीं दिख रहा है जिस आधार पर यह कहा जा सके कि सरकार बहुमत नहीं ला पाएगी या फिर अविश्वास प्रस्ताव जो है अध्यक्ष के खिलाफ में वो गिर जाएगा और अध्यक्ष रह जाएंगे।
हम्म
तो ये ये बातें जो है ये समझने की ज़रूरत है। और सबसे ख़ास ये है कि तकनीकी बातें, संवैधानिक प्रक्रिया के तहत क्या नियमावली है विधान बिहार विधानसभा की, उसके तहत अगर कार्यवाही शुरू होती है तो ऐसे में क्या अध्यक्ष अगर नहीं रहेंगे तो कोई इतनी हिम्मत जुटा पाएगा? अगर जुटाता है तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि वो बड़ी कुर्बानी, इस कुर्बानी के ज़रिए वो बड़ी चीज़ पाना चाहता हो। तो ये तमाम वो सवाल हैं जिसका जवाब आ, मुझे लगता है कि कल जब जैसे ही ग्यारह बजे शुरू होगी कार्यवाही बिहार विधानसभा की तो आने लगेगा। हाँ, ये बात ज़रूर है, जैसा आ, कि हमारे सहयोगी बता रहे थे अभिषेक उपाध्याय और निधिश्री भी, कि पार्टियों के अंदर में कहीं ना कहीं एक खौफ है, एक डर है कि कहीं पोचिंग ना हो जाए, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई विधायक डबल क्रॉस कर रहा हो, अभी यहाँ पर साथ दावा करता हो कि उनके साथ है और कहीं दूसरी तरफ वो मिला ना हो।
हम्म
तो ये सारे, कोई ऐसा नेता तो नहीं है जिसे कहते हैं ना कि आ, वो छुपा हुआ हो और सामने ना आ रहा हो, पीछे से हवा दे रहा हो और वो फिर अंतिम में समय में कोई खेल कर दे, क्योंकि राजनीतिक जो राजनीति है वो संभावनाओं का खेल है। तो ऐसे में कोई भी संभावना ऐसी हो सकती है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता है। पर हाँ, ये ज़रूर है कि अभी तक ऐसा कुछ सामने से नहीं दिख रहा है, भले दावे किए जा रहे हो, लेकिन उसका प्रमाण, या कहते हैं ना कि जहाँ पे आग, जहाँ धुआं है वहाँ आग है, तो धुआं भी शायद अभी दिख नहीं रहा है।
जी बिल्कुल
हाँ, एक दूसरे को जरूर माइंड गेम के तहत मारने की कोशिश की जा रही है। शिरीन।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और देखिए ये बड़ा ही दिलचस्प घटनाक्रम है, ये दावे जिस तरह के इससे किए जा रहे हैं। एक और दावा सामने आ गया है, आर एल जे डी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा का बयान, जिसमें वो ये दावा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने बयान में वो कह रहे हैं कि तेजस्वी के यहाँ खेला होने वाला है। उपेंद्र कुशवाहा भी अब खेल होने की बात करते हुए और उनका निशाना तेजस्वी यादव पर। उनका कहना है कि तेजस्वी के यहाँ खेला होने वाला है। आर एल जे डी के प्रमुख हैं उपेंद्र कुशवाहा, जिनका ये महत्वपूर्ण बयान सुनिए।
भरोसा नहीं है अपने विधायकों पर। बोलने के लिए बोलते हैं कि खेला होगा, लेकिन उनको भरोसा ही नहीं अपने लोगों पर, और नहीं भरोसा इसलिए कैद करके एक तरह से लोगों को रखा है। अब दूसरे के बारे में कह रहे हैं खेला, उनके यहाँ खेला होने वाला है।
तो उपेंद्र कुशवाहा वो भी यही कहते हुए नजर आ रहे हैं अभिषेक की तेजस्वी के यहां दरअसल खेला होने वाला है। तो अब ऐसे में जिसका जिक्र प्रकाश जी भी कर रहे थे कि देखना होगा कल ही ये साफ हो पाएगा कि तेजस्वी वाकई किसी खेला करने में यहां सफल हो पाएंगे या सिर्फ और सिर्फ अपना और अपनी पार्टी का, अपने विधायकों का मनोबल बढ़ाने के लिए कह रहे हैं।
देखिए, तेजस्वी यादव यहाँ पर जो अभी जो कुछ भी तेजस्वी यादव को हमको दिखाई पड़ रहा है वो उनकी फ्यूचर की पॉलिटिक्स है एक तरह से। तेजस्वी यादव को भी ये क्लियर है, जितना हमको समझ में आ रहा है उनको क्लियर है कि ये जो फ्लोर टेस्ट है, ये जो दावे वो कर रहे हैं, वो दावे और जो जमीन पर दिख रहा है उसमें फर्क है। ये ऐसा दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि तेजस्वी यादव सीजन्ड पॉलिटिशियन है, उनको अच्छी समझ है।
हम्म
ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि वो किसी कोई भी चीज आउट ऑफ कॉन्टेस्ट या उनको कोई इल्म ही ना हो। लेकिन मैं फिर आपसे कह रहा हूं, ये वो फ्यूचर की पॉलिटिक्स है। तेजस्वी यादव आज की तारीख में महागठबंधन के एक छत्र लीडर हैं। एक छत्र का मतलब ये आप यूं समझिए कि आज की तारीख में माल जो लेफ्ट के विधायक हैं, आर जे डी के विधायक हैं, वो सब तेजस्वी यादव के घर पे हैं। कांग्रेस के विधायक आते हैं, उनके घर पर जाते हैं। इसका मैसेज क्या है? इसका मैसेज ये है कि जो विपक्ष का नेता है इकलौता, वो तेजस्वी यादव है, और वो भी इतने कन्विंसिंगली हैं कि सारे जो विधायक हैं वो उनकी छतरी के नीचे हैं। ये बिल्डअप करना है उनको आने वाले विधानसभा चुनाव में, ये बिल्डअप करना है उनको लोकसभा चुनाव में। तो ये जो कल होने जा रहा है, ये तेजस्वी यादव के उस बिल्डअप का इम्तिहान है। तेजस्वी यादव को अपना जो लालू यादव की जो ताकत हुआ करती थी एक जमाने में, उस ताकत को एब्जॉर्ब करने की एक कवायद है और उसके लिए उनका खुद का भी इम्तिहान है।
जी
कल कितनी कितनी चतुराई से कल का वो गेम प्ले करते हैं और उसमें उनकी अपनी जो संख्या है वो कम तो नहीं होती, और अगर कुछ बढ़त पा जाते हैं तो ये फ्यूचर में उनकी छवि को बिल्डअप करने में मदद करेगा।
बिल्कुल अभिषेक।